आज की हमारी डेश है बहुत ही सिंपल अनार का रायता जिसके लिए मैंने लिया है आदा किलो दही थोड़े अनार के दाने और ताजा अनार का जूस चोकि मैंने निकाल लिया है और यहां पे है थोड़ा सफेद नमक थोड़ा भुरा हुआ जीरा पाउडर और यह है शुगर और काला नमक तो चलें देखते हैं कैसे बनाएं तो मैंने दही को ले लिया है बड़े बॉल में और उसमें डाल दिया जीरा पाउडर और अब डालेंगे इसमें हम थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा सफेद नमक यानि की 1 फोर्थ टी स्पून नमक को में कमी रखना है क यहां पर मैंने डाल दिया दो चम्मज शुगर पाउडर और इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसमें कोई भी गुल्ठिया ना रहे और इसको बहुत ही फाइन हमको फेटना है बिल्कुल भी इसमें गुल्ठिया ने रहना चाहिए इसका ध्यान रखना है और अब इसां यहां तयार हो जाए तो इसमें मैं मिलाऊंगी अन्दा का टोरी Nam glance juice वह पाइन ज़ाएगा ने भी अनार का फ्लेवर आ जाएगा और क्योंकि यह बहुत अनार का राहता है तो उसमें आनार के दाने जरूरी है तो अब मैं डाल देते हूं उसमें तीन चम्मच आनार बिल्कुल बिना मेहनत की फोरन बन गई है और अब हम इसको सर्फ करते हैं तो सर्फ करने के लिए एक मैंने दूसरे बॉल में डाल लिया और अब मैं साइड में थोड़े नार के दाने रख देती हूं जिससे यह बहुत ही अच्छा लगने लगीगा देखने में तो रायते को सर्फ करने से पहले ठंडा जरूर करिएगा दो तीन घंटे के लिए इसको आप फ्रिज में रख दे और यह जब ठंडा हो जाए तभी इसको टेस्ट लें आप तभी इसको बहुत ही ओरिजिनल मजिदार टेस्ट आपको मिलेगा और यह थंडा ठंडा ही अच्छा लगता है तो कैसी थी हमारी जटपट रेसिपी बहुत ही आसान बहुत ही सिंपल फॉरण बन जाने वाली तो जाने से पहले वीडियो को कर दीजे आप लाइक और शेर और करिए समद किचिन को सब्सक्राइब थैंक्स पर वाचेंग